सलाम, नमस्ते, हेलो, केम छो। स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार GA by PIYUSH SIR पे, जो है जीए जीके जीएस का वन स्टॉप सेंटर। तो दोस्तों आज से हम लोग LIC AAO की तैयारी भी शुरू कर रहे हैं भाई, जिसमें कि 93,000 सैलरी तो ऐसे ही दिखा रही है, और उसके बाद जो पर्क्स मिल रहे हैं, जिस तरीके के पर्क्स मैंने आप लोग को एलआईसी के जो नोटिफिकेशन में बताया था, एक एक चीज़ बताया था, फर्नीचर का, न्यूज़पेपर का, मोबाइल हैंडसेट तक का अलाउंस आपको मिला। मतलब इतने अलाउंस थे भाई साहब, देख के दिल खुश हो गया, मतलब मन में लालच आ गया। तो दोस्तों आप लोगों के पास सुनहरा अवसर है एलआईसी में जॉब पाने का। तो दोस्तों तो ये जो है एसबीआई क्लर्क की वैकेंसी तो हम लोग की कल ख़त्म हो गई, आ, मतलब वैकेंसी का एग्ज़ाम ख़त्म हो गए, और आ, अब तो सीधे रिजल्ट ही आएगा एसबीआई क्लर्क का, क्योंकि पीओ में तो आ, पता भी चल जाता है कि इंटरव्यू के लिए कौन आया तो मेंस को किसका निकला, क्लर्क में तो सीधे बस रिजल्ट ही आता है। अच्छा, ऐसा देखा गया आरआरबी क्लर्क में, आरआरबी क्लर्क का पेपर देखे बच्चे आए, बहुत रोए गाए, सर मेरा पेपर खराब हो गया, फ्रस्ट्रेट हो गए बहुत ज़्यादा, सर मेरा पेपर खराब हो गया। पिछले साल आईबीपीएस क्लर्क भी देखे आए थे तो भी रोए गाए कि बहुत पेपर खराब हो गया। फिर पता क्या चला जिस दिन एक अप्रैल को रिजल्ट आया आईबीपीएस क्लर्क का कि सर मेरा जीए में बारह नंबर है, मैं क्लर्क बन गई, सर मेरा अट्ठारह नंबर है, सर मैं क्लर्क बन गई। तो इसलिए एक नंबर कट ऑफ गया सर, दो नंबर कट ऑफ गया जीए का। इसलिए मेंस दे के आओगे, रोगे, गाओगे, लेकिन जब रिजल्ट आएगा तो हंसोगे गाओगे। तो इस रोने और गाने और हंसने और गाने के बीच का अंतर जो है रिजल्ट है, जो कि क्लर्क वालों को आसानी से नहीं मिलता, पीओ वालों को पता चल जाता है, क्योंकि वो इंटरव्यू में जाते हैं, क्लर्क वाले इंटरव्यू में नहीं जाते। ओके, क्लियर है? मेरी आवाज आ रही है आप सभी लोग को? ओके, तो अगर पेपर इजी ना आए तो और अच्छा है, कट ऑफ कम रात जाती है। तो कल आप लोग ने बताया कि मैथ्स, रीजनिंग और जीए बहुत टफ थे, तो कट ऑफ जो है कम जाएगी, है ना, इसलिए टेंशन नहीं लेना, ठीक है। ओके, हाँ, क्योंकि भाई आपको उन्हीं लोगों से कंपटीशन करना है ना जो लोग आपके साथ एग्जाम दे रहे थे, तो इसलिए टेंशन मत लो। हाँ, इस कहानी से एक शिक्षा जरूर लो, हर कहानी से शिक्षा जरूर लेना है। क्या शिक्षा लेना है?
यार ये वाली कैप्सूल वाली क्लास तो मजा ही आ गया यार ना। एनबीएफसी का पिरामिड पढ़ा दिया, वो एग्जाम में आ गया। बैड बैंक का क्रेडिट गारंटी और वो पढ़ा दिया, सिक्योरिटी रिसिप्ट पूरा डिटेल वो आ गया। दोस्तों 2021 तक से क्वेश्चन आए थे कि बताओ सहकारिता मंत्रालय कब बना, जब दो साल पहले जो बना था नया मंत्रालय। खैर मजा आया दोस्तों, बहुत सारी चीजें कैप्सूल डिस्कशन मैंने इसीलिए कराया ही था। इस बार कैप्सूल डिस्कशन वो नहीं था, इस बार वो बैंकिंग फाइनेंशियल अवेयरनेस का डिस्कशन था और उसमें हम लोगों ने एकदम टिपिकल टिपिकल चीजें जो है करी। हाँ, हम लोग बात कर रहे थे कि इस कहानी से क्या शिक्षा मिलती है। इस कहानी से यह शिक्षा मिलती है कि हमें रेगुलर हो जाना है। हमें क्या हो जाना है? रेगुलर हो जाना है। अगर हम सीजनली पढ़ रहे हैं तो सी, नंबर भी सीजनली वाले ही आएंगे। आप शॉर्टकट खोज रहे हो तो शॉर्टकट नहीं मिलेगा, कछुआ बनना पड़ेगा, रेगुलर होना पड़ेगा, एकदम धीरे धीरे चलना होगा, रोज चलना होगा, रोज चलना होगा, रोज धीरे धीरे चलना होगा। ये दस दिन में वाला समय गया, वो समय गया जो आपके सीनियर्स बताते थे दस दिन में जीए कर लेना, वो समय गया। वो सोचो जनवरी के क्वेश्चन, मार्च के क्वेश्चन, पिछले साल के क्वेश्चन, बैड बैंक का क्वेश्चन पिछले साल का, एनबीएफसी का layer, base layer, upper layer पिछले साल के, कोऑपरेशन मिनिस्टर 2021 का क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चंस अब आपको रेगुलर रहने पड़ेंगे, रेगुलर वालों को फायदा होगा। बात समझ में आ रही है? रेगुलर रहना पड़ेगा, डेली करंट अफेयर का कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, याद रखिए, ठीक है। देखिए मैंने ये लास्ट क्लास में हम लोग ने क्या पढ़ा था, लास्ट क्लास में ये पढ़ा था, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, है ना। ये क्वेश्चन आया था करंट अकाउंट डेफिसिट क्यों हुआ, किस वजह से हुआ। देखो कोई भी चीज डेफिसिट हो रहा है, कहीं पे भी डेफिसिट हो रहा है, एक्सटर्नल डेप्ट में हो रहा है, करंट अकाउंट में हो रहा है, फॉरेक्स रिजर्व में हो रहा है या फिस्कल हो रहा है, क्यों हो रहा है? आपके अंदर ये क्यूरियोसिटी आनी चाहिए। एग्जामिनर ये चाहता है कहानी से शिक्षा लो, वो ये चाहता है कि जानो क्यों हो रहा है। आप केवल यहां ध्यान देते हो करंट अकाउंट डेफिसिट हुआ, ऑप्शन ये है, हम जीत गए। नहीं, पढ़ो यार, पढ़ो चीजों को, इंटरेस्ट लाओ। वो इंटरेस्ट जो बढ़िया नॉलेज रखने वाला बंदा है उन्हीं को वो बैंक में लेंगे। अब बैंक में ले जाके थोड़ी बैंकिंग सिखाएंगे यार। आपके पास अच्छी नॉलेज होगी तो वो उस बंदे को लेंगे जिसके पास अच्छी नॉलेज है पहले से बैंकिंग का, इंटरेस्ट हो। नोबेल प्राइज मिला इकोनॉमिक्स का तो क्यों मिला, उसके अंदर क्यूरियोसिटी हो, करंट अफेयर का शौकीन आदमी, करंट अफेयर का दीवाना आदमी कि भाई केमिस्ट्री का मिला तो क्यों मिला केमिस्ट्री में इसको, क्यों मिला इसको फिजिक्स में, यह महिला थी इसको मिला तो इसके पहले कितनी महिलाओं को मिल चुका। वो देखना चाहता है कि आप किसी चीज में इंटरेस्ट कितना लेते हैं, और इंटरेस्ट तब आप लोगे जब आप उस दिन का करंट अफेयर पढ़ोगे। आज का करंट अफेयर को आज खत्म करोगे, आज की करंट अफेयर को आज खत्म करोगे कि यार आज अगर केमिस्ट्री वाला आया है, कोई एक बड़ी न्यूज आई है तो उसको हम डिटेल में पढ़ लिए, उसको हम डिटेल में पढ़ लिए। अच्छा, इसमें अब मैं एक इनिशिएटिव लेने वाला हूं, क्योंकि जो उस दिन की बड़ी खबरें होंगी, जो उस दिन की बड़ी खबरें होंगी उसका वन मिनट शॉर्ट्स बनेगा। जो उस दिन की बड़ी खबरें होंगी वो उस दिन का वन मिनट शॉर्ट्स बनेगा। मेरे, मैं बोलता तो हूं लेकिन मैं कर नहीं पाता हूं, लेकिन अब आप लोग मुझे प्रेशर डालो, आप लोग जो है मुझे प्रेशर बनाओ। यार बफरिंग अफरिंग ना लिखो यार, मैं वैसे ही है, ठीक है। जो भी होगी उस दिन की खबर तो उसका एक वन मिनट शॉर्ट्स बनेगा कि भाई एना ऑर्नॉक्स ने लिटरेचर का जीता तो इसके पहले इस महिला ने जीता था, ऐसे फैक्ट्स वाला one minute shorts, one minute shorts, ठीक है। बात समझ में आ रही है? अब मैं नहीं कर पाऊंगा क्योंकि देखो यहां से क्वेश्चन आया, जब भी मैं ये पढ़ाता हूं कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना बढ़ा एक इतने महीने के लिए, पूछ लिया था कि तीन महीने के लिए बढ़ा, कितना बजट पे बर्डन आया। मैंने क्या कहा था, जो न्यूज होगी वो नहीं पूछेगा, उससे दूसरा सेकंड पॉइंट पूछेगा। आप पढ़ रहे हो कि इकतीस दिसंबर तक बढ़ गया, पूछा बर्डन कितना आया, तीन महीने बढ़ा था तो बर्डन कितना आया, फोर्टी फोर थाउजेंड करोड़। फोर्टी फोर थाउजेंड करोड़ में भी उसने फोर पॉइंट फोर लाख करोड़ लिख दिया, यानी कि उसमें भी आपका मैथमेटिक्स का टेस्ट ले लिया। उसके बाद दोस्तों पूछ लिया, जब भी मैं बताता था कि ये तीन महीने के लिए बढ़ा है उस समय, तीन महीने के लिए बढ़ा था, अब तो मान लो इकतीस दिसंबर दो हजार तेईस एक साल के लिए बढ़ गया, तो मैं जरूर बताता था कि फॉरेन ट्रेड पॉलिसी मार्च तक के लिए बढ़ी है। सितंबर जब लास्ट हुआ था तो मैंने कहा था एक अक्टूबर से नया हाफ शुरू हो गया है तो ये अब चीजें बढ़ेंगी, ये यहाँ पे तक जो लास्ट डेट थी ये अब बढ़ेंगे, तो अब देखना है कौन कितने समय के लिए बढ़ता है। तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना तीन महीने के लिए बढ़ा और वो छह महीने के लिए बढ़ गया था। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया। तो जो मेरे कछुए हैं, जो मेरे रेगुलर स्टूडेंट है, वो इसलिए रेगुलर बनिए, रेगुलर रहिए। इंश्योरेंस की पाठशाला मैंने शुरू कर दी है दोस्तों। जो लोग LIC AO के लिए या बहुत सारे इंश्योरेंस के एग्जामिनेशन आप लोग देते हो, एन आई ए सी एल है, नेशनल इंश्योरेंस है, बहुत सारे, तो इंश्योरेंस के भी बेसिक आपको, बैंकिंग का बेसिक तो गेम चेंजर बैच में एक सब्जेक्ट ही आप में बढ़ा दिया गया।
यानी कि आप में इंग्लिश गायब कर दिया गया LIC AO में, और इंग्लिश गायब करके जीए के दो सेक्शन कर दिए गए। 30 क्वेश्चन मैथ, 30 क्वेश्चन रीजनिंग, 30 क्वेश्चन करंट अफेयर और 30 question insurance and financial market awareness. Financial market awareness में आपका इंश्योरेंस भी आ जाएगा, शेयर भी आ जाएगा, बैंक भी आ जाएगा, म्यूचुअल फंड्स भी आ जाएगा। सर बहुत अच्छा सेशन था आज का। तो आज मैंने ये क्लास जो है 11 बजे शुरू कर दी, सॉरी यहाँ एएम है, मैं पीएम समझ के तुम लोग रात में मत आ जाना। मैंने एकदम बेसिक से शुरू किया है इंश्योरेंस, क्योंकि मैंने नौकरी की है इंश्योरेंस में, तो इंश्योरेंस को एकदम बेसिक से पढ़ाना शुरू किया है। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस डिटेल में पढ़िए। National food security act, integrated food security scheme का नया नाम कर दिया गया, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना नाम कर दिया गया, इस पे 2 लाख करोड़ रुपए का बर्डन आ रहा है। अब अगला क्वेश्चन हो सकता है ये पूछ ले, 3 महीने के लिए बढ़ा तो 44,000 करोड़ का बर्डन आया, और जब एक साल के लिए बढ़ेगा तो उसी को 4 गुना कर दो, 2 लाख करोड़ के अप्रॉक्स का बर्डन आएगा, क्योंकि अगले साल तक तो ये आपकी आबादी भी तो और भी बढ़ती जा रही है। सर मेंस में तो बस जीएस पढ़ने आता हूं। सर आज सुबह छह वाला सिक्स ए एम वाला क्लास नहीं हुआ सर। हाँ आज नहीं हुआ था, कल, कल होगा। बात समझ में आ रही है दोस्तों? मैंने तो मेहनत की है, मैंने तो मेहनत की है, मैं तो भाई आप BEST 200 देखो, सितंबर के बाद अक्टूबर पढ़ाया, अक्टूबर के बाद नवंबर पढ़ाया। अब तुम आए नवंबर के समय, तुमने पीछे के पढ़े ही नहीं सितंबर अक्टूबर जो मैंने BEST 200 में पढ़ाया। मैंने तो पढ़ाया था ना मेरे भाई, तुम ना पढ़ो तो इसमें मैं क्या करूं? मैं तो कछुए की तरह चलता हूं और तुमको भी कछुआ बनना होगा अगर सिलेक्शन लेना है तो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और देखते हैं क्या-क्या चीजें जो है, अ, आगे। ये तो हम लोग ने शायद कर लिया था ना, ये सब तो, ये सब हम लोग ने कर लिया था। उम्मीद, उम्मीद में अवसर वाला आया था, अवसर, अवसर का full form self help groups के लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए वहां के जम्मू कश्मीर के किसके साथ टाई अप हुआ है, मीशो के साथ टाई अप हुआ है। सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को फायदा पहुंचाने के लिए सेल्फ हेल्प ग्रुप्स जो प्रोडक्ट्स बनाते हैं उसको फायदा पहुंचाने के लिए दोस्तों कोई राज्य अमेजॉन के साथ टाई अप करता है, कोई फ्लिपकार्ट के साथ करता है, कोई मीशो के साथ करता है, ताकि इन, अ, वहां के लोकल लोग, जो गांव के लोग हैं, जो आदिवासी लोग हैं, उनके प्रोडक्ट्स बिकेंगे कहां, बना तो वो लेंगे, अब उसको खपाने के लिए इन सबसे टाई अप किया जाता है ताकि उनके प्रोडक्ट्स यहाँ पे बिके। जेम पोर्टल पे भी देखो, cooperative society self help groups का रजिस्ट्रेशन जेम पोर्टल पे भी हुआ है। जेम पोर्टल की सबसे बड़ी खरीदार कौन है? यूपी है, और steel authority of India limited भी है।
ठीक है, बात समझ में आ रही है? शिवांगी कह रही सर जब से क्लास करी तब से अच्छा लगने लगा। भावेश भी कह रहे हैं तो यार इंटरेस्ट ला दूंगा मैं, बस तुम क्लास तो करो, इंटरेस्ट तो मैं ला दूंगा, क्योंकि मैं तुम्हें इतने किस्से कहानियों में चीजों को पढ़ाऊंगा कि तुम्हें ये नहीं लगेगा कि तुम कोई ये रटी हुई चीज पढ़ रहे हो। मजा आ जाएगा और तुम्हें इंटरेस्ट आने लगेगा, और इंटरेस्ट ला दूंगा मैं, बस तुम लोग समय दो। हाल ही में किस संगठन ने भारत में महिला आर्थिक सशक्तिकरण का समर्थन करने के लिए Bill and Melinda Gates Foundation के साथ एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? Bill and Melinda Gates Foundation के साथ जो है एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं महिंद्रा ग्रुप के साथ, महिंद्रा ग्रुप के साथ। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा। चलिए बहुत बढ़िया, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त। दोस्तों इस महिंद्रा से भी क्वेश्चन आया था कि आ, जो माफिया को भेज करके लोन रिकवरी कराने थर्ड पार्टी, किस कंपनी को बैन किया गया है? तो महिंद्रा एंड महिंद्रा को बैन किया गया है, rbi ने बैन किया है कि तुम थर्ड पार्टी से रिकवरी नहीं कराओगे लोन की, उसको जो है धमकियां नहीं दोगे, उसका जीना दूभर नहीं करोगे, और उसके लिए टाइम भी रखा है बाकी कंपनियों के लिए भी कि सुबेरे आठ बजे के पहले फोन मत कर देना किसी को लोन रिकवरी के लिए, और शाम को सात बजे के बाद मत करना। आनंद महिंद्रा rbi के बोर्ड में शामिल हुए। हाँ, ऐसा ही एक क्वेश्चन भी आया था कि पीएम केयर फंड के ट्रस्टी में कौन शामिल हुआ था। अब ये करिया मुंडा और रतन टाटा के पहले वाले में, उसमें सुधा मूर्ति हुई थी, सुधा मूर्ति वाला क्वेश्चन आ गया। पीएम केयर फंड से सुबह वाले में भी क्वेश्चन था, शाम वाले में भी क्वेश्चन था। एनएआरसीएल से सुबह वाले में भी क्वेश्चन था, शाम वाले में भी क्वेश्चन था। एनबीएफसी के लेयर्स से सुबह भी क्वेश्चन था, शाम को भी क्वेश्चन था। ये सब फायदा उनको मिला जिन्होंने कैप्सूल डिस्कशन के मेरी ग्यारह क्लासेस देखी थी। ये सब वो तीन चार पांच जो नंबर एक्स्ट्रा मिले हैं ना, वो उन्हीं को मिले हैं। बात समझ में आ रही है? हाँ, उस देश का नाम बताइए दोस्तों जिसे फैमिली प्लानिंग में दोस्तों जो है लीडरशिप का अवार्ड मिला है, बेस्ट कंट्री चुनी गई, excellence in leadership in family planning, और इसका भी रखा है एक्सेल अवार्ड। तो दोस्तों ये इंडिया को मिला है। वो देश जो अगले साल चाइना को बीट कर जाएगा, उस देश को रखा है फैमिली प्लानिंग में <laughs> बेस्ट। क्या बात है, गजब की विडंबना है। देखिए, international conference on family planning Thailand Pattaya में हुआ था। थाईलैंड पटाया, थाईलैंड की कैपिटल आपकी बैंकॉक है, बेहद करेंसी है। थॉमस कप यहीं पे इंडिया ने पहली बार जीता, चौदह बार की इंडोनेशिया को हरा करके। ठीक है, ये वही थाईलैंड है जहां पे पहला आत्मनिर्भर कॉर्नर खुला था। 75 देशों में खुलने हैं आत्मनिर्भर कॉर्नर, आत्मनिर्भर भारत कॉर्नर एबीसी। दोस्तों Tata literature book of the year award जो है वो मिला है book the map and the scissors को, मैप एंड द सीजर्स को। कल एक बुक आई थी हैप्पीनेस वाली बुक किसकी? अरुंधति रॉय, बुकर्स अवार्ड। जो भी बुकर्स अवार्ड विनर्स हैं उनके जितनी बुक्स है आपको याद रखनी होगी, चाहे वी एस नायपॉल हो, चाहे सलमान रुश्दी हो, चाहे गीतांजलि श्री हो, चाहे आ, आपके अर, अरविंद अडिगा हो, किरण देसाई हो, जितने भी फेमस राइटर अरुंधति रॉय हो, और भी फेमस राइटर हैं जैसे अब्दुल कलाम साहब की बहुत सारी बुक्स हैं बेस्ट सेलिंग, शशि थरूर साहब की है, चेतन भगत साहब की है, तो ये बहुत फेमस राइटर्स हैं। ऐसे तो बाकी लोग की ऑटोबायोग्राफी आती रहती है, एक आध दो बुक। रॉबिन, वो क्या नाम है यार, रॉबिन करके, रस्किन बॉन्ड, उनकी बुक है। बहुत समझ में आ रही है दोस्तों। हम लोग की देश की आबादी एट आठ अरब कब हुई है? दुनिया की आबादी आठ अरब कब हुई है? पॉपुलेशन से भी आपके यहाँ क्वेश्चंस आ रहे हैं तो याद रखिए। कल world guide girl child day पूछा था, कल वर्ल्ड गर्ल चाइल्ड डे पूछा था ग्यारह अक्टूबर वाला, इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड पूछा गया था। दोस्तों publisher of the year award किसको मिला है? टाटा लिटरेचर वाले अवार्ड में हार्पर कॉलिंस इंडिया को दोस्तों जो है ये जो है टाटा लिटरेचर का अवार्ड मिला है बेस्ट पब्लिशर का। हार्पर कॉलिंस इंडिया के सीईओ हैं अनंत पद्मनाभन। दोस्तों इंटरनेशनल मेंस डे जो 19 नवंबर को मनाया जाता है, इसकी थीम क्या है? दोस्तों ये ऐसे प्रजाति का दिन है दोस्तों, दुनिया में ऐसी दुर्लभ प्रजाति जिसका डे कोई नहीं मनाता। मतलब लोग टाइगर डे मना लेंगे, लोग लॉयन डे मना लेंगे, मदर्स डे पे बड़े बड़े ऐसे लिखे जाएंगे, निबंध लिखे जाएंगे, गर्ल्स डे पे बड़े बड़े इनिशिएटिव आएंगे। इस आदमी का डे आएगा चला जाएगा, पता नहीं चलेगा। किसी के व्हाट्सएप स्टेटस पे, किसी के जो है फेसबुक पोस्ट पे कहीं नहीं दिखेगा कि इस बेचारे को भी जो है सम्मान दिया जा रहा हो, कभी नहीं। तो दोस्तों हेल्पिंग मेन एंड बॉयज, ये केवल इनके लिए यूबीआई की ए मनी मेखलाई, ए मनी मेखलाई जो है दोस्तों उन्होंने ही मेंस के सपोर्ट में इनिशिएटिव लिया था।
इन्होंने ही स्टेप लिया था। बाकी इसके साथ बहुत अन्याय होता है, इसके ऊपर इसके लिए कोई कानून भी नहीं बनता है। इस बेचारे को अगर बीवी को मारे तो भी नामर्द कहलाता है, और बीवी से मार खाए तो भी नामर्द कहलाता है। बेचारा बहुत दुखी है, इसके दुख को कोई समझ नहीं सकता। दोस्तों, दुनिया भर में वीमेन्स एंटरप्रेन्योर्स डे जो है ये कब मनाया जाता है? वीमेन्स एंटरप्रेन्योरशिप डे जो है, महिला उद्यमिता दिवस कब मनाया जाता है? फटाफट बताइएगा दोस्तों। और महिलाओं को एंटरप्रेन्योर बनाया जा रहा है, महिलाओं को एंटरप्रेन्योर बनाने के लिए पूरा देश लगा हुआ है 19 नवंबर को ही। मतलब इस दिन भी महिलाओं को चैन नहीं है कि एक दिन मेंस डे है तो उनको शांति से मना लेने दे, उस दिन भी महिलाएं घुस गई हैं। 19 नवंबर को तो कम से कम मेंस के लिए छोड़ दो, एक दिन तो मेंस के लिए छोड़ दो, उसमें भी तुम अपना मनवा लो। गजब की बात है। इनका जो अभियान है चूज वुमेन, चूज वीमेन। हम लोग के यहाँ पे यूट्यूब में मैं बता रहा हूं, ऐसी वैकेंसी आती है कि फीमेल रीजनिंग टीचर की जरूरत है, फीमेल जीए टीचर की जरूरत है, फीमेल जीएस टीचर की जरूरत है, फीमेल मैथ टीचर की जरूरत है। भाई साहब तुम्हें मैथ पढ़वाना है कि फीमेल मेल इसमें कहां आता है? इसमें जीए पढ़ाने में फीमेल और मेल कहां से आ गया भाई? क्योंकि कुछ ला, लाली लिपस्टिक वाली मैडम लोग के वीडियोस वायरल हो जा रहे हैं, तो इसमें लड़कियों की कोई गलती नहीं है, लड़कों की गलती है। वो मैडम लोग की वीडियो को म्यूट कर करके देख रहे हैं, उन, उनको पढ़ने से नहीं मतलब है, उस मैडम को देखने से मतलब है। तो मार्केट में वैकेंसी भी जो है कि आती है तो महिला टीचर की जरूरत है, क्योंकि उस पर उनको भले पढ़ने पढ़ाने ना आए, उनको कोई सिलेक्शन से मतलब भी नहीं है, सिलेक्शन हो ना हो उनको कोई मतलब नहीं है, उनके बस छोटे छोटे क्लिप वायरल हो जाए, बच्चे का क्या है, बच्चे का तो जवानी इसी में जाना है। तो दोस्तों जो है इसी दिन जो है दोस्तों 19 नवंबर को इंटीग्रेशन डे मनाया जाता है, नेशनल इंटीग्रेशन डे मनाया जाता है।
तो दोस्तों ये प्रियदर्शनी इंदिरा गांधी जी का बर्थडे मनाया जाता है, इंदिरा गांधी जी का बर्थडे। इसको जब हिंदी में देखोगे तो एकता दिवस कहते हैं, और एक राष्ट्रीय एकता दिवस इनके डेथ डे के दिन भी मनाया जाता है, यानी कि 31 अक्टूबर। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों नेशनल इंटीग्रेशन डे जो है वो 19 नवंबर को मनाया जाता है इंदिरा गांधी जी के बर्थडे पर, और इनके डेथ वाले दिन राष्ट्रीय एकता दिवस मनाया जाता है, क्योंकि उस दिन जो है दोस्तों 31 अक्टूबर को आ, सरदार पटेल का बर्थडे है, वो भी एकता दिवस है। वो राष्ट्रीय एकता दिवस है, ये कौमी एकता दिवस है। 31 अक्टूबर को इंदिरा गांधी जी की गोली मार के हत्या कर दी थी उनके बॉडीगार्ड्स ने। बात समझ में आ रही है दोस्तों? उस संगठन का नाम बताइए जिसने हाल ही में तेलंगाना और तुर्की के बीच व्यापार और निवेश की सुविधा के लिए तुर्की के फॉरेन इकोनॉमिक रिलेशन बोर्ड के साथ एक टाई अप किया, एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं दोस्तों। वीमेन्स स्टार्टअप डे नहीं है, वीमेन्स एंटरप्रेन्योर डे है। तो दोस्तों अगर देखा जाए तो तेलंगाना का जो टाई अप है ये टी नाम वालों से बहुत होता है, तुर्की से भी हुआ, शायद थाईलैंड से भी हुआ था। तेलंगाना का टा, जो टाई अप है दोस्तों वो या तो टी नाम वालों से बहुत होता है। Federation of Telangana chamber of commerce and industry, Telangana का इन्फ्लेशन सबसे ज्यादा है। अब दोस्तों rbi जो है इन्फ्लेशन जो एक्सपेक्टेंसी रिपोर्ट निकालती है, rbi जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी मीटिंग होती है तो बोलती है ना कि हम इन्फ्लेशन का टारगेट ये रख दिए हैं 6.7% इस बार का, तो कितने सिटीज में वो सर्वे कराती है? ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया कि कितने सिटीज में जो है सर्वे कराती है। 90 सिटीज में जो है सर्वे, सर्वे कराती है, 19 सिटीज में rbi कराती है। ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। एसबीआई, एसबीआई कितने ग्रामीण बैंकों को स्पॉन्सर करती है? भाई साहब इस बार बैंकों के टाई अप फाई अप कुछ नहीं पूछा, एक चीज बड़ी कॉमन पूछा, वॉस्ट्रो अकाउंट वाला क्वेश्चन। ऐसा कोई सेशन नहीं हुआ है जब से ना पूछा हो। पहले वाले सेशन में पीटर्सबर्ग बैंक पूछ लिया, सेकंड वाले में एसबीईआर बैंक पूछ लिया। जो भी रशिया का बैंक या वॉस्ट्रो अकाउंट यहां ओपन कर रहा है वो क्वेश्चन पूछ रहा है। बात समझ में आ रही है?
बात क्लियर है? चलो, मैंने तेलंगाना थाईलैंड की जगह तेलंगाना लिख दिया क्या <laughs> आखिरी में, क्या बात है। तो चलिए दोस्तों बहुत बढ़िया, देख लीजिए यहाँ पे जो ये टाई अप चल रहा है, ये जो है तुर्की जो है भारत का दुश्मन है, इसके पे चाँद तारा बना हुआ है। हाल ही में किस राज्य ने बच्चों के लिए दोस्तों प्रारंभ नीति शुरू की है? किस राज्य ने प्रारंभ पॉलिसी शुरू की है? किस राज्य ने? स्टेट वाले क्वेश्चंस भी नहीं पूछे गए, स्टेट में किस स्टेट में क्या हुआ, किस स्टेट में क्या हुआ, ऐसा भी कोई क्वेश्चंस नहीं आए। खाली रिपोर्ट्स, खाली रिपोर्ट्स, खाली रिपोर्ट्स, रैंकिंग, रिपोर्ट्स, रैंकिंग, ऐसे ही क्वेश्चंस आए हैं। खाली रिपोर्ट्स और रैंकिंग, रिपोर्ट्स और रैंकिंग। बताओ, आईएएस वालों से भी इतने रिपोर्ट नहीं पूछे गए होंगे। दोस्तों उड़ीसा, उड़ीसा में प्रारंभ पॉलिसी शुरू की गई है बच्चों के लिए। ठीक है, बात समझ में आ रही है? अब आजकल डिटेल में भी पढ़ना पड़ता है। क्यों डिटेल में पढ़ना पड़ता है? क्योंकि भैया यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। हो सकता है पूछ ले कि यहाँ पे किसके अकॉर्डेंस में बनाया जा रहा है इसको, कितने साल के बच्चों तक के लिए है। जैसे ये पूछ लिया ना, पीएम केयर फंड में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन था कि 10 लाख का इंश्योरेंस दिया जा रहा है, वो जो ऑर्फन हुए हैं बच्चे, अनाथ हुए हैं, पीएम केयर फंड का पैसा तो कितने साल तक के बच्चों को दिया जा रहा है। सेल्फ हेल्प ग्रुप महिलाओं के लिए कोई कल्याण योजना आई है, उसमें मैक्सिमम एंट्री एज कितनी है महिलाओं की, ऐसे भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ रहे हैं। ओके, तो भैया ऐसे भी क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आ रहे हैं, बहुत ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और ये एकदम अब डिटेल में तुम कौन से मंथ की पढ़ोगे, ये भी बड़ी दिक्कत की बात है। अक्सर जो होता था कि लेटेस्ट मंथ के डिटेल और पुराने से ऊपर ऊपर से पूछता था। इस बार क्या किया है, पुराने से डिटेल में घुस गया है। अब देखो कहीं से लॉजिक ये नहीं बनता है कि जब प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना का डेट इकतीस, दो हजार तेईस तक के लिए बढ़ गया तो तुम पिछला वाला पूछ रहे हो। कहीं से भी ये लॉजिक नहीं बनता है कि पीएम केयर फंड में जब नए ट्रस्टी आ गए हैं तो पुराने ट्रस्टी कौन ऐड हुए थे उसको पूछ रहे हो। यानी एग्जामिनर खुद अपडेट नहीं है, एग्जामिनर को खुद नहीं पता कि तुम सितंबर महीने से पूछ रहे हो, इसमें तो नए ट्रस्टी भी आ चुके हैं।
अरे ये जो तुम पूछ रहे हो कि 31 दिसंबर 2022 तक बढ़ाया गया है गरीब कल्याण अन्न योजना, वो तो 31 दिसंबर 2023 तक बढ़ाया जा चुका है। तो ऐसे ऐसे एग्जामिनर भी हैं जो खुद अपडेट नहीं है, वो बस उठा रहे कोई महीना और वहां से जो भी प्रतियोगिता दर्पण में डिटेल में दिख रहा है पूछ डाल रहे हैं। इससे ये भी देखो कि प्रतियोगिता दर्पण मैगजीन मैंने क्यों रिकमेंड की थी, इसीलिए रिकमेंड की थी कि जो रिपोर्ट्स आए उसको डिटेल में पढ़ लो, जो बैंकिंग और इकोनॉमिक्स वाला पार्ट है उसको डिटेल में पढ़ लो। प्रतियोगिता दर्पण इसीलिए मैंने तुम लोग को दिया था। कजाकिस्तान के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है दोस्तों? कैसिम जियोमार्ट टाका तोकायेव। जियो मार्ट से हम लोग ने इसे याद रखा था ना, कासिम जियो मार्ट में गया, जॉब करता है। <laughs> कजाकिस्तान की कैपिटल नूर सुल्तान थी, वापस से अस्ताना कर दी गई और तेंगे यहाँ की करेंसी है। सर आईबीपीएस पीओ और एसबीआई क्लर्क दोनों में सितंबर अक्टूबर पूछा। हाँ मान लो आईबीपीएस पीओ में तो हम लोग ने बना लिया था ना, क्योंकि उस समय हम लोग का अक्टूबर चल ही रहा था, सितंबर खत्म हुआ था, अक्टूबर चल रहा था। इसके जब एसबीआई है तो उस समय लोग का हम लोग का अक्टूबर खत्म हुआ, नवंबर चल रहा था BEST 200। तो जो लोग पुराने स्टूडेंट थे उनका तो अपडेट था, लेकिन जो नए स्टूडेंट उस समय आए तो उन्होंने तो इधर का पढ़ा, पुराना तो पढ़ा ही नहीं। इसीलिए मैं कहता हूँ रेगुलर रही है, क्योंकि हमारे यहाँ रेगुलर क्लास चलती रहती है। अब जो तुमने आई, जो तुमने एसबीआई क्लर्क में पढ़ा है वो sbi PO में काम आ जाएगा। जो आईबीपीएस क्लर्क में पढ़ा था वो काम आ गया एसबीआई क्लर्क में लोगों को। जो आईबीपीएस क्लर्क से तैयारी कर रहे थे सितंबर से, उन लोग 40-40 अटेम्प्ट करके आए। आज ही मैंने एक स्क्रीनशॉट भेजा है टेलीग्राम पे अनामिका का, 40-40 अटेम्प्ट करके आए। किस देश की सांसद ने अब अटेम्प्ट उसने 44 किए थे, 40 उसके सही हैं। किस देश के साथ जो है दोस्तों फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हुआ, वही एक्टा एग्रीमेंट जो ऑस्ट्रेलिया के साथ हुआ, ये क्वेश्चन कल आया था। एक्टा एग्रीमेंट किस देश के साथ हुआ है? फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से भारत के बहुत सारे प्रोडक्ट्स वहां पे सस्ते हो जाएंगे। 100% टैरिफ में जो है कि दोस्तों इसने जो है कि एंड कर दिया है। टैरिफ के कहते हैं जो विदेशी मुल्क हमारे प्रोडक्ट्स पे जो टैक्स लगाती है, जैसे हम लोग लगाते हैं ना कस्टम ड्यूटी, तो उसे टैरिफ कहते हैं। स्टील और एल्युमिनियम के फैब्रिक्स चीपर हो जाएंगे।
इंडिया का जो गुड्स का एक्सपोर्ट दो फाइनेंशियल ईयर 27 तक 10 बिलियन डॉलर का हो जाएगा, 10 लाख और जॉब बनेंगे। आपको सर ये सब क्या पढ़ा रहा है, हम कह पढ़ा लो भैया, वो भी पूछ सकता है कि बताओ इस, इससे क्या होगा, भारत की एक्सपोर्ट 10 बिलियन डॉलर कब तक हो जाएगी। अच्छा, रिपोर्ट्स की भी एक बात है कि किसी रिपोर्ट्स में कुछ कहेगा, किसी रिपोर्ट्स में कुछ कहेगा। अब तुम याद रखो कि किसने कहा है 2030 तक हो जाएगा, किसने कहा है 2027 तक हो जाएगा, किसने कहा है 2050 तक हो जाएगा। क्योंकि अभी तो एक हम लोग ये भी रिपोर्ट पढ़े हैं कि अगले साल तक भारत जो है चाइना की आबादी को बीट कर जाएगा। मतलब 2022 में पढ़े थे दिसंबर में, अगले साल यानी इसी साल 2023 में ही। तो दोस्तों जो है ये बात याद रखिएगा, ठीक है। एकटा एग्रीमेंट को दोस्तों 12 अप्रैल को साइन किया गया था, जिस दिन मेरा बर्थडे है, और सेबी का भी बर्थडे है, सेबी का भी बर्थडे है। लिस्टेड कंपनियों को कौन ऑडिट करता है? तो एक लोग लिखे कि सर मैंने तो सीएजी जो है करके आया, सीएजी करता है। मेरे भाई सीएजी केवल भारत सरकार के अकाउंट की जांच करता है, वो बैठ के सारी कंपनियों की ऑडिट करेगा, इतना उसके फालतू समय नहीं है। कंपनियों की ऑडिट करने के लिए चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं देश भर में। लिस्टेड कंपनियों के ऊपर नजर सेबी की रहती है। तो दोस्तों ये जो शत्रु नाश जो है दोस्तों, फायर पावर एक्सरसाइज, ये कहां पे हुई है? राजस्थान में। फायर पावर में एक से एक तोप गोले छोड़े गए दोस्तों पाकिस्तान के बॉर्डर पर, राजस्थान में। इंडियन आर्मी का ये थार रेगिस्तान में बहुत तगड़ा जो है युद्धाभ्यास था, ठीक है। राजस्थान से कोई न्यूज, किसी राज्य से कोई न्यूज, किसी राज्य से कोई न्यूज थी कल? सारंग बुसान में इंडियन एम्बेसी में दोस्तों साउथ कोरिया में इंडियन फिल्म फेस्टिवल मनाया गया। सारंग में इंडियन फिल्म फेस्टिवल मनाया गया। तो दोस्तों BEST 200 पढ़ने का तरीका क्या है? पीछे जाओ, जितना पीछे जा सकते हो जाओ। इस बार तो मैं ये भी करूंगा, SBI PO के समय मैं वैसा ही कर दूंगा, सिक्स, करीब जो है सिक्स दिन में सिक्स मंथ करंट अफेयर पढ़ा दूंगा, जैसा कि मैंने आईबीपीएस क्लर्क के समय किया था, ठीक है। ऐसा करने की कोशिश करेंगे ताकि जो है पिछले बार तो मैंने आईबीपीएस क्लर्क के समय में मई तक का पढ़ा दिया था, और मई से भी क्वेश्चन आया था, जून से भी आया था, जुलाई से भी आया था, सबसे आया था।
हाँ ठीक है, मैं ग्रुप ज्वाइन करा दूंगा तुम लोगों को, टेंशन में। हाँ, कुंभलगढ़ राजस्थान से क्वेश्चन आया था, कुंभलगढ़ फोर्ट कहां पर है? ग्रेट वॉल ऑफ इंडिया जो चाइना की वॉल की तरह है फोर्ट, वो कहां पर है? दोस्तों आयुष मंत्रालय ने अनाउंस किया है कि वो जो है आयुर्वेदिक साइंस पे एकेडमिक चेयर जो है दोस्तों स्थापित करेगा सिडनी यूनिवर्सिटी में, वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी में। ऑस्ट्रेलिया के साथ हम लोग के बहुत सारे टाई अप्स हुए हैं, उसी का ये पार्ट है। प्रधानमंत्री जी ने रोजगार मेले का शुभारंभ किया, इकहत्तर हजार लोगों को जो है अपॉइंटमेंट लेटर्स दिए गए। दोस्तों आज आईबीपीएस कैलेंडर आया है और आईबीपीएस कैलेंडर में जो है एक चीज बड़ी गड़बड़ हुई है। क्या हुई है कि आईबीपीएस आरआरबी क्लर्क और आरआरबी पीओ का पेपर एक ही दिन कर दिया गया है कैलेंडर के अकॉर्डिंग। अब उस अब अब आप मनाओ कि दोनों के पेपर अलग अलग हों, वरना तो बड़ा गड़बड़ हो गया। और वैसे इस बार इलेक्शन का साल है, दस लाख नौकरी देने का इनका है कि दस लाख नौकरी हम देंगे, और इसमें पहले फेज में इन्होंने पचहत्तर हजार लोगों को अपॉइंटमेंट लेटर दिए थे, दूसरे में इकहत्तर हजार। ये कर क्या रहे हैं कि पहले भी नौकरी देते थे लेकिन पहले उसको गिनवाते नहीं थे, तो विपक्ष बोलता था तो आप तो नौकरी नहीं दे रहे हैं। अब की बार इन्होंने बोला दो हज़ार चौबीस तक हम जो है दस लाख नौकरी देंगे, क्योंकि दो हज़ार चौबीस में इलेक्शन है। तो अब वो गिना रहे हैं कि देखो हम पचहत्तर हजार दे दिए, इकहत्तर हजार दे दिए ना, तो हम एक लाख छियालीस हजार दे चुके हैं। यानी इस बार नियुक्तियां भी जल्दी जल्दी होंगी, अपॉइंटमेंट लेटर्स जल्दी से देने के लिए रोजगार मेला करेंगे, उसमें सारे जितने भी मंत्रालय और जितने भी विभाग हैं देश भर में, उन सब ने जितनी नौकरियां हैं उनको एक ही दिन अपॉइंटमेंट लेटर देंगे और मोदी जी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से सबको जो है एड्रेस करवाएंगे। तो इस बार वैकेंसीज बहुत आएंगी। इस बार अगर सिलेक्शन ले लिए तो ले लिए, वरना फिर जो है भगवान ही मालिक है। इस बार अभी से पढ़ो, साल भर पढ़ो, क्षणिक मत पढ़ो कि फॉर्म आएगा तब पढ़ेंगे, अभी घूमते हैं फिरते हैं, कभी नहीं, क्षणिक नहीं पढ़ो, लगातार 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 बूंद बूंद करके घड़ा बढ़ता है, उस तरीके से पढ़ना पड़ेगा, एक एक करके नंबर जोड़ना पड़ेगा, कछुआ बनना पड़ेगा, रेगुलर बनना पड़ेगा। दोस्तों आसाम के जो संरक्षणवादी हैं, कंजर्वेशनलिस्ट हैं पूर्णिमा देवी वर्मन, उन्हें दोस्तों जो है United Nation highest environment honour champion of the earth का अवार्ड मिला। चैंपियन ऑफ द अर्थ का अवार्ड दोस्तों यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम देता है, जिसका हेडक्वार्टर नैरोबी में है, नैरोबी यानी कि केन्या में, नैरोबी यानी कि केन्या में है दोस्तों, जो 1972 में आई थी दोस्तों 5 जून को।
दोस्तों पचास, पचास साल जो है पिछले बार इसका मना, इन्वायरमेंट डे इसी दिन हम लोग मनाते हैं। इसके स्थापना डे को हम लोग विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। इस इन्वायरमेंट डे की थीम थी दोस्तों ओनली वन अर्थ, केवल एक ही अर्थ है यार, कहीं दूसरे ग्रह पे भी नहीं जा सकते, इसको अच्छे से रखो। Champion of the earth award दोस्तों इंटरनेशनल सोलर अलायंस बनाने के लिए नरेंद्र मोदी जी को और फ्रांस के उस समय के राष्ट्रपति फ्रांसिस होलांदे को मिल चुका है। इंटरनेशनल और दोस्तों champion of the earth award Cochin airport को मिल चुका है, क्योंकि वो जो है दुनिया का पहला 100% सोलर एयर पावर से चलने वाला एयरपोर्ट था। विद्युत मोहन को मिल चुका है दोस्तों, विद्युत मोहन को young champion of the earth award, क्योंकि ये 17 साल के थे उस समय। ये टेका चार नाम की दिल्ली में कंपनी चलाते हैं, जो कि जो किसानों की पराली है जिससे फॉग स्मॉग हो जाता है दिल्ली में, प-, पंजाब में, हरियाणा में सब बहुत जगह जलाई जाती है बहुत ज्यादा, तो पंजाब में सबसे ज्यादा, तो उनके पराली को जलाओ मत, उनको दे दो, वो तारकोल में बदल देंगे, चारकोल में बदल देंगे, इससे उस वेस्ट से इनकम भी हो जाएगी उन किसानों की। इस वजह से इन्हें दोस्तों champion of the earth award भी दिया था यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम ने। और इन्हीं को दोस्तों प्रिंस विलियम्स जब पहली बार इक-, अ, इन्वायरमेंट का ऑस्कर दे रहे थे, जिसे कि अर्थ शॉर्ट प्राइज कहते हैं, वो दोस्तों जो है, अ, इंग्लैंड के राजकुमार दे रहे हैं प्रिंस विलियम्स, जो कि अभी वेल्स के प्रिंस बने हैं। तो दोस्तों देखा जाए तो इनको वो मिला था अवार्ड, और अभी इस बार किसको मिला है? इस बार का इन्वायरमेंट का ऑस्कर तेलंगाना की एक कंपनी है खेती, उसको मिला है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? सर इंश्योरेंस का पार्ट कहाँ से कंप्लीट करूँ? इंश्योरेंस का पार्ट जो है, मैं देखो इंश्योरेंस की पाठशाला मैंने शुरू की है आज सुबह 11 बजे की क्लास में, आज ही से शुरू करी है। कैसी लगी इंश्योरेंस की बेसिक से मैं जो पढ़ा रहा हूँ वो कैसा लगा तुम लोगों को? इंश्योरेंस की जब मैं, अ, एच डी एफ सी लाइफ में था तो मैंने ट्रेनिंग करी थी, और बजाज लिया। तो मैंने तो इंश्योरेंस को जिया है, तुम लोग एक से एक टर्म्स पढ़ाऊंगा। अभी तो इंश्योरेंस की कहानी पढ़ा रहा हूँ, हिस्ट्री, पहला इंश्योरेंस कब आया, ये कैसे हुआ, वो कैसे हुआ, बहुत मज़ा आ रहा था आज। तो वो जो है रोज चलेगा ग्यारह बजे वाले सेशन में। शुरू में मैं फिनेंशियल न्यूज़ पढ़ाऊंगा, फिनेंशियल Current Affairs पढ़ाऊंगा और लास्ट में मैं इंश्योरेंस की पाठशाला पढ़ाऊंगा। तो ग्यारह बजे से करीब वो क्लास बारह, साढ़े बारह, एक बजे तक चल सकती है। ठीक है, बात समझ में आ रही है? हाँ, तो वो बहुत ही, उसको आप प्रमोट कीजिए। उसकी मैंने क्लिप बना के भेजी है आज आपको टे, अभी टेलीग्राम पे, जो टेलीग्राम ग्रुप का यहाँ पे लिंक भी दिया हुआ है लाइव चैट में, उसको मैंने भेजा है तुम लोग को, उसको प्रमोट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सेशन में भेजिए, उसको कॉपी कर लो। तुम लोग को व्हाट्सएप पे भी भेजा है मैंने, उस, उस लिंक को कॉपी कर लो और अपने दोस्तों को भेजो कि अरे इंश्योरेंस की पाठशाला चल रही है, इंश्योरेंस को बेसिक से पढ़ना है तो ये वीडियो फॉलो करो, इस क्लास को फॉलो करो। क्योंकि इस समय पूरे देश के बच्चे ढूंढ रहे हैं कि इंश्योरेंस को बेसिक से कौन पढ़ाएगा, कौन है जो मुझे मेरी भाषा में समझाएगा। टेक्निकल तो बहुत सारी चीजें चल रही होंगी, मुझे मेरी भाषा में कौन जी, किसने जिया है, कौन प्रैक्टिकली समझा सकता है, किसने इंश्योरेंस में काम किया है, वो मुझे समझा सकता है। वो चीजें जो है आपको मैं समझाऊंगा, मैं आपको पढ़ाऊंगा और बहुत मजा आएगा, क्योंकि मेरा भी फेवरेट है आपको तो मेरा जो फेवरेट है तो देखो बारह छप्पन आज हो गया था, ग्यारह बजे की क्लास पता ही नहीं चला, क्योंकि मेरी फेवरेट है तो भाई अपन तो जोर में चलते हैं, जहाँ पे मेरा फेवरेट है तो मैं समय नहीं देखता, फिर समय तुम लोग बताते हो सर बहुत समय हो गया, लेकिन आज किसी ने नहीं बोला समय हो गया, क्योंकि सबको मजा आ रहा था। दोस्तों स्टार स्ट्राइकर क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने मैनचेस्टर यूनाइटेड से दोस्तों नाता तोड़ दिया है और दोस्तों जो है उन्होंने जो है अल नासर से नाता जोड़ लिया है, अल नासर क्लब से नाता जोड़ लिया है दोस्तों। अल नासर क्लब सऊदी अरबिया का है, दुनिया में सबसे महंगे जो है बिकने वाले खिलाड़ी हैं ये, दो सौ चौदह मिलियन में, दो सौ चौदह मिलियन यूएस डॉलर में। सर एसएससी एस्पिरेंट के लिए कुछ कीजिए सर। ठीक है sir, congratulations for seven K subscriber. क्या बात है, सेवन के सब्सक्राइबर तो कल पहुंचा और तुरंत seven thousand two hundred thirty five भी हो गया। कल तो बहुत सब्सक्राइबर ऐड हुए। कल जो हम लोगों ने सेकंड शिफ्ट की एनालिसिस करी, कल जो हम लोगों ने ऑल शिफ्ट की, जब सारे टीचर चले गए, खिचड़ी मना रहे थे, सारे चैनल वाले चले गए, संडे मना रहे थे, चले गए, तब तुम्हारे PIYUSH SIR ने सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस किया, क्योंकि सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस लोगों ने मन से नहीं किया, क्योंकि संडे के दिन उनको काम कराया जा रहा था, संडे के दिन, वो भी मकर संक्रांति के दिन, तो लोगों ने मन से एनालिसिस नहीं किया। लेकिन मैंने सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस भी मन से किया और second shift GA question asked भी रात को कराया दस बजे, और वो दोनों वीडियोस जो है अच्छा चार हज़ार व्यूज़ और तीन हज़ार व्यूज़ अपने छोटे से चैनल के लिए तो इतनी बहुत बड़ी बात हो जाती है हम लोगों के लिए। तो उसकी वजह से बहुत सारे बच्चे ऐड हुए, बहुत सारे सब्सक्राइबर ऐड हुए और उनको एक भरोसा जगा कि यार इतने टफ पेपर में भी जो है सर ने जो कैप्सूल डिस्कशन कराया। एक बार आप कैप्सूल डिस्कशन देखना, जिन लोगों ने नहीं देखा है तो आपको लेवल समझ में आएगा कि मैंने किस लेवल की तैयारी कराई थी आप लोग को। तो ऐसा तो किसी कैप्सूल में मिलेगा भी नहीं जिस लेवल का मैंने कैप्सूल डिस्कशन आप लोगों को करा दिया था, और वहां से क्वेश्चन मिल गया तो बहुत दिल को खुशी मिली कि यार एनबीएफसी का लेयर तो मैंने जो है कि ऐसे ही पढ़ा दिया था एक्स्ट्रा नॉलेज देने के चक्कर में, एक साल पुरानी बात थी। बैड बैंक के बारे में तो मैंने एक साल पुरानी बात थी, मैंने ऐसे ही बता दिया था। वो सारे क्वेश्चन जब आ गए ना तो दिल को बड़ी तसल्ली मिली, है कि नहीं। तो दोस्तों जो है ये हैं आपके क्रिस्टियानो रोनाल्डो, दुनिया में सबसे ज्यादा गोल करने वाले। मैं 117 गोल तक तो मैंने देखा है, अब इसके आगे गोल बढ़ ही गए होंगे। तो क्रिस्टियानो रोनाल्डो से ज्यादा गोल किसी ने नहीं किए हैं इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पे। इनके बाद लियोन मेसी का नंबर आता है और उसके बाद अपने सुनील छेत्री थर्ड नंबर पे आते हैं। उन्होंने अभी पेले का रिकॉर्ड तोड़ा था, पेले के 77 गोल्स थे, पेले का भी निधन हुआ है। पेले ने ओवरऑल बारह सौ इक्यासी गोल मारे हैं, बारह सौ इक्यासी गोल मारे हैं। ठीक है, बात समझ में आ रही है? चलिए बहुत बढ़िया। फीफा में दोस्तों जो हमारी रैंकिंग है, फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख में है, जियानी इन्फेंटिनो हेड है, हमारी रैंकिंग एक सौ छह है। वर्ल्ड कप की बात करें दोस्तों तो आ, जो है आ, वर्ल्ड कप में अर्जेंटीना पहले पे, फ्रांस दूसरे पे, तीसरे पे क्रोएशिया, चौथे पे मोरक्को और इंग्लैंड को फेयर प्ले अवार्ड मिला। फीफा रैंकिंग में बात करें तो पहले पे ब्राजील, दूसरे पे अर्जेंटीना, तीसरे पे फ्रांस, चौथे पे बेल्जियम और पांचवें पे इंग्लैंड, जिसको कि फेयर प्ले अवार्ड मिला। ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा।
पिसांग कह रहे सर कल मैं आप आसपास बैठे बच्चों से को सजेस्ट करके आया। कल अंकित नाम के जो है लड़के ने फ़ोन किया था मुझे, अंकित ने, वो चेन्नई से, तो चेन्नई से उसने ही रिव्यू बताया सेकंड का, बहुत अच्छा से उसने बताया। और आ, मैंने बोला यार तुम अपने आसपास रिकमेंड करे हो कि नहीं चेन्नई में आ, कि सर के क्वेश्चंस आए हैं देखो आ, जो है सर से पढ़ो। कह रहा सर मेरे आसपास जितने लोग थे सब आप ही से पढ़ते हैं। <laughs> तो मैंने कहा वाह यार अपनी ख्याति यार कन्याकुमारी तक फैल रही है, कश्मीर से कन्याकुमारी तक अपनी ख्याति फैल रही है, सर मेरे आसपास जितने लोग थे सब आप ही से पढ़ते थे। <laughs> हम कहे वाह, ये तुमने जो जो न्यूज़ सुनाई है ना चेन्नई से, वो मेरे लिए जो है कि बड़ा ही मतलब बड़ा ही एकदम अलग फीलिंग है मेरी। मैं तो उसकी कटिंग सोच रहा हूँ रख लूँ। फॉलोइंग ये जो है ठीक है हो गया भैया। मैनचेस्टर मैनचेस्टर यूनाइटेड से क्वेश्चन याद आ रहा है, मैनचेस्टर यूनाइटेड ही शायद इसको जियो ने जो है दोस्तों, इस जियो ने इसके साथ पार्टनरशिप करी है। मैनचेस्टर यूनाइटेड जो है ये मैनचेस्टर सिटी ये जो क्लब है ये तुम्हारा यूके का क्लब है जिससे जियो ने टाई अप किया है, जिससे जीएन जियो ने टाई अप किया है, ठीक है ठीक है। और जियो के हेड कौन है? आकाश अंबानी। अनंत अंबानी किसके हेड है? महाराष्ट्र इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के हेड है। दोस्तों union minister of information broadcasting minister जो है अनुराग ठाकुर जी ने दोस्तों South Asian film market film बाजार में दोस्तों 12 नवंबर को इसका उद्घाटन किया। और इसमें दोस्तों एक बांग्लादेश की फिल्म थी आगंतुक, दोस्तों उसको जो है अवार्ड भी मिला। बांग्लादेश जिसके साथ वाटर ट्रीटी हुई थी, इसको दोस्तों कोई डीआई अवार्ड मिला था। और ये दोस्तों सोलहवां फिल्म बाजार था, सोलहवां फिल्म बाजार। इसका उद्घाटन कहां पे हुआ है? तो fifty third international film federation of India. यहां से भी कोई क्वेश्चन नहीं आया। नदाव लैपिड एपिड इतना सब जो है करंट अफेयर बना के फालतू गए, जब वहां से क्वेश्चन ही नहीं पूछना था। जब तुमको रिपोर्ट ही पूछनी है, खाली रैंकिंग और report, ranking report, ranking report, तो बैंकिंग से ही पूछ लिए होते, बैंकिंग से भी नहीं पूछा। मतलब वो जानबूझ के ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछ रहा है जिसका तुम जवाब ना दे पाओ। लेकिन ये मेरे विद्यार्थी हैं, तुम इनको हल्के में ले रहे हो।
दोस्तों हाल ही में भारत का पहला national centre of excellence for green port and shipping किसने लॉन्च करी है? दोस्तों अभी जो है मुंबई में एक प्रदर्शनी लगी थी दोस्तों, एक आ, आ, कहा जाए तो एग्जीबिशन था, कॉन्फ्रेंस था, इंटरनेशनल मैरीटाइम कॉन्फ्रेंस था, जिसे इन मार्को भी आप शॉर्ट फॉर्म में कह सकते हो। यहाँ पे दोस्तों India's first national centre of excellence for green port and shipping, green port of shipping दोस्तों जो है शुरू की गई। तो दोस्तों ग्रीन पोर्ट एंड शिपिंग के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस शुरू किया गया, सर्वन सर्वेनंद सर्वानंद सोनोवाल ने किया महाराष्ट्र में, मुंबई में। दोस्तों ऐसे खादी के लिए भी एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस शुरू हुआ है। यहाँ तो ग्रीन शिपिंग और पोर्ट के लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस है, खादी के लिए एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस शुरू किया गया दिल्ली में। बात समझ में आ रही है दोस्तों? किस राज्य में बुद्धवनम अपनी तरह का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा बौद्ध विरासत थीम पार्क है? बुद्धवनम दोस्तों first of its kind and the largest Buddhist heritage theme park in the world. ठीक है, ये कहां पे? चलिए दोस्तों आज का सेशन यहीं पे रखते हैं। भाई अभी आप लोग एग्जाम से छूटे हो तो इतनी लंबी लंबी क्लास नहीं करेंगे, अभी आराम से लेके चलेंगे और फिर जोर देंगे जैसे ही एग्जाम नज़दीक आएंगे आप लोगों के जोर देंगे। अभी हल्की हल्की क्लास करते रहो और रोज करते रहो, लेकिन रोज पढ़ते रहो, डेली पढ़ते रहो। थोड़ा थोड़ा डेली करोगे तो बहुत हो जाएगा, और बहुत सारा एक दिन में करोगे तो कुछ नहीं हो पाएगा, क्योंकि तुम भी हड़बड़ी में रहोगे। हड़बड़ी में क्या होती है, एक ही न्यूज़ पे तुम फोकस नहीं कर पाते हो। एक न्यूज़ पे फोकस करो, उसकी डिटेलिंग पढ़ो, रोज के Current Affairs में से इंपॉर्टेंट न्यूज़ की डिटेलिंग करो कि आज कुछ हुआ, ये इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या-क्या चीजें महत्वपूर्ण हैं। मैं अब कुछ छोटे-छोटे वीडियोस भी बना के डालूंगा, मेरे से भी गलतियां हो रही हैं, मैं रोज के वीडियोस बना बना के इंपॉर्टेंट न्यूज़ के डालूंगा, छोटे-छोटे वीडियोस शॉर्ट्स बना के डालूंगा, वन मिनट शॉर्ट्स बना के डालूंगा जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उस क्यों, ताकि आपका डेली का काम खत्म रहे, आपका डेली का काम खत्म रहे और इंपॉर्टेंट न्यूज़ की डिटेलिंग होती रहे। ठीक है, तो ऐसा करेंगे कि उसकी एक टाइमिंग रख लेंगे कि इस टाइम पे मैं शॉर्ट्स बना करके तुम लोग को जो है भेजूंगा। ठीक है, तो ये सब होगा अब यहाँ पे। ओके, चलो तो आज का दोस्तों सेशन इतना ही रखते हैं। इंश्योरेंस की पाठशाला शुरू हो चुकी है सुबह ग्यारह बजे। इंश्योरेंस को बड़े बेसिक से पढ़ाया है, कैसे समुद्री लुटेरे लूटते थे जहां से इंश्योरेंस की शुरुआत हुई है, कैसे भारत का जो पहला इंश्योरेंस जो है दोस्तों वो जो है फायर इंश्योरेंस था। फायर इंश्योरेंस कंपनी का नाम बताइएगा, ये भी होमवर्क लिख लीजिए।
भारत की पहली कंपनी कौन सी थी, इसके बारे में भी आज मैंने बताया। तो दोस्तों शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा और उस इंश्योरेंस वाले को भी शेयर कीजिए। आज मैंने क्लिप बना के भेजी है इंश्योरेंस की पाठशाला का, वो, वो फुल वीडियो का ही पार्ट है, तो फुल वीडियो को भी उससे आप देख सकते हैं। तो आप लोगों के लिए जो है अब इंश्योरेंस की बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है, एओ आ गई है, एडीओ आ सकती है, असिस्टेंट आ सकती है, बहुत सारी वैकेंसी आएगी। इस बार एग्ज़ाम है ना यार, अरे इस बार इलेक्शन है ना, बहुत सारी ऐसी वैकेंसी जो पाँच साल में एक बार देखते हो वो इस साल दिखेगी, क्योंकि पाँच साल में एक बार चुनाव होता है। चलो okay, thank you so much, शुक्रिया, धन्यवाद, bye bye, take care, love you all, God bless you all.